हाई फ्रेंड्स कैसे हो तो आज हम आपके सामने अन्बोक्सिंग करने वाले हैं यह एंटिक गन है 5018 लेदर मसीन करके हैं यह कुछ इस तरह का आपको लेगा पैकेजिंग इसका देख सकते हैं तो वीडियो स्टार्ट करने से लिए आप हमारी चैनल को सुस्क्राइब कर सकते हैं लाइक कर सकते हैं वीडियो को और आगे आप शेयर कर सकते हैं ताके हम आपके लिए इसी तरह के वीडियो लेते आते रहे हैं ठीक है तो चलो वीडियो स्टार्ट है आप देख सकते हो कुछ इस तरह का आपको पैकेचिंग मिलेगा है भी भी है इसको अन्बोक्सिंग करते है बॉक आप देख सकते हैं कुछ इस तरह का आपको ये गन मिलेगा लेधर केस साथ में दिया हुआ है लेधर पॉकेट केस लेधर कॉलिटी भी बढ़िया है या आप इसे आपने बेल्ट में प्लग कर सकते हैं आप देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया पीस है वेट काफी है लगेगा नहीं कि लाइटर गन है देख सकते हैं पूरा मैटलिक है यह बोडी पूरा मैटल है प्योर मैटल यह कुछ देखते यह कुछ लॉक सिस्टम दिया हुआ है यह लॉक नीचे करो गया तो यह प्रेस नुई होगा इसको अब कर गया लॉक को आप अब कर देना है अनलोक कर देना है फिर आप इसे स्टार्ट कर सकते हैं, देख सकते हैं, यहां से भी होगा यह, अब देख सकते हैं, फिनीसिंग भी बढ़िया है, यहां से फ्यूल करना है, यहां प्लस माइनस मिन्स, यहां से आप फ्लेम का जो रेशियो है, फ्लेम को बढ़ा भी सकते हो, और कम भी रख सकते हो, कम रखोगे तो बहतर रहेगा, क्योंकि आपका फ्यूल कम यूज होगा, यहां से फ्यूल आप कर सकते हो, फ्यूल कर सकते हो, यह कुछ लिखावाए उपर आप देख सकते हो, यह वीडियो उन लोगों के लिए जो गन रखना पसंद करते हैं, रियल तो नहीं मगर कोपी हिसा वेट भी अच्छा है, चीज भी अच्छी है, यह खास कर टिक्टॉकर्स यूज बहुत करते हैं इस टाइप के गन्स, आपको इसका वेट बता देता हूं, मैं कितना वेट है इसका, जिरो ही है, 380 ग्राम्स का है यह पूरा, एप्रोक्स यह 420 ग्राम्स के आसपास है, इसमें 40-50 ग्राम कुछ कम ही दिखाता है, एप्रोक्स 420 के आसपास वेट है, काफी बढ़िया है, मैटल ही है, ग्रीब भी अच्छा है, देख सकते हैं, तो मीध है, आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा, तो हम, आप से रिक्वेस्ट करेंगे, क्या आप इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, और हमारे चैनल को सस्क्वाइब करें, ठीक है, तो चलिए, फिर मिलते हैं, आप एक ही के आपके लिए हमने इस तरह की वीडियो लेते आते रहेंगे बाई